कमर के साइज को लेकर मेरे पास कुछ चौंकाने वाली जानकारी है, जिसे मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। आपके वजन की तुलना में आपकी कमर का साइज गंभीर बीमारियों की पहचान कर सकता है। अगर हम लंबी उम्र की बात करें तो महिलाओं में ये साइज 35 इंच और पुरुषों में ये साइज 40 इंच है। हर एक अतिरिक्त इंच उम्र से पहले होने वाली मौतों का खतरा बढ़ा देता है। मैं यहाँ विसेरल फैट की बात कर रहा हूँ। आपके ऑर्गन्स के बीच चिपके फैट को विसेरल फैट कहते हैं। ये फैट सुपरफिशियल फैट से बहुत अलग होता है। सुपरफिशियल फैट आपकी स्किन के ठीक नीचे पाया जाता है। आपके शरीर में मौजूद विसेरल फैट छोटे छोटे मैसेज देता है, जिससे इन्फ्लेमेशन बढ़ने लगती है, जिसके बाद आपको कई तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकता है। डायबिटीज होने के ठीक पहले आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ता है और विसेरल फैट इसका कारण है। विसेरल फैट का पता लगाना बहुत मुश्किल होता है। उसके लिए आपको कुछ टेस्ट जैसे कि कैट स्कैन या कुछ दूसरे टेस्ट करवाने पड़ेंगे। विसेरल फैट के कारण हार्ट की बीमारियों का खतरा दुगना या तिगुना हो सकता है। इससे कैंसर का खतरा भी बढ़ जाता है, विशेष रूप से स्तन और कोलन कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। आपको मेटाबॉलिक सिंड्रोम का भी सामना करना पड़ सकता है, जिसमें कई प्रॉब्लम्स शामिल हैं। इनमें जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, उनमें हाई ब्लड प्रेशर का खतरा सबसे ज्यादा बड़ा है। अगर हम विसेरल फैट और सबक्यूटेनियस फैट के बीच का अंतर देखें तो ये दोनों फैट बहुत ज्यादा अलग हैं। विसेरल फैट असल में हार्मोनल फैट है। कॉर्टिसोल या इंसुलिन के कारण ये फैट पैदा होता है। जब हम इंसुलिन के बढ़ने की बात करते हैं, हम असल में मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट की बात कर रहे होते हैं। हम यहाँ खाने की बारंबारता की बात भी कर रहे हैं। मैं यहाँ उन स्नैक्स की बात भी कर रहा हूँ जिन्हें लोग खाने से पहले और बाद में खाते रहते हैं। लोग कोल्ड ड्रिंक्स और बियर भी पीते हैं जिनमें शुगर भरी होती है। विसेरल फैट की अनोखी बात यह भी है कि मेनोपॉज के बाद किसी महिला का शरीर बदलने लगता है। अगर पहले उनकी शेप नॉर्मल थी तो मेनोपॉज के बाद उनके शरीर की शेप पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाती है, उनकी कमर का साइज बढ़ने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे शरीर के हार्मोनों में बदलाव आने लगता है। हमारे शरीर में एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन और टेस्टोस्टेरोन कम होने लगते हैं और कॉर्टिसोल बढ़ने लगता है। ये हार्मोन मांसपेशियों में मौजूद प्रोटीन्स को सफाचट करने लगता है। ग्लूटामस मैक्सिमस में मौजूद प्रोटीन खत्म होने लगता है, जिसे हम कूल्हे की मांसपेशी कहते हैं। उसके कारण आपके कूल्हे कम होने लगते हैं। उसके साथ ही आपकी टांगों की मांसपेशियां, खासकर जांघ की मांसपेशियां कम होने लगती हैं। कॉर्टिसोल असल में एक स्ट्रेस हार्मोन है। ये मांसपेशियों के साथ आपकी हड्डियों को भी प्रभावित करता है। इसके कारण आपकी हड्डियों और मांसपेशियों को नुकसान पहुंचता है। इसके कारण आप में हार्ट की बीमारियों का खतरा भी बढ़ने लगता है। कुछ लोग एक दूसरा टेस्ट भी करते हैं, जिसे बीएमआई या बॉडी मास इंडेक्स कहते हैं। ये टेस्ट आपको आपकी हेल्थ के बारे में कोई जानकारी नहीं देता, क्योंकि ये आपको ये नहीं बताता कि आप में मांसपेशियां ज्यादा हैं या फैट ज्यादा है। मैं आपको बता दूं कि इस टेस्ट और आपके वजन से ज्यादा आपकी कमर का साइज आपको ज्यादा जानकारी देता है। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि आपके पेट में एक दूसरे प्रकार का फैट भी होता है। कोई जरूरी नहीं है कि ये विसेरल फैट ही होगा। जब लिवर बहुत ज्यादा खराब हो जाता है और उसमें स्कार टिश्यू बनने लगता है, जिसे सिरोसिस कहते हैं, उसके कारण लिवर से फ्लूइड निकलने लगता है और ये आपके पेट के आसपास के एरिया में जमा हो जाता है। वैसे ये विसेरल फैट की तरह लग सकता है, लेकिन ये असल में फ्लूइड ही होता है। अब सबसे जरूरी रहेगा कि आप विसेरल फैट से छुटकारा पाने की जानकारी पाएं और उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।